दोस्तों इंडिया डेरी फार्मिंग के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है इस चैनल में हम किसी तथा पसुपालन से संबंधित जानकारियां अपलब्द कराते रहते हैं जो की सामाली से सामाली किसान से लेकर देरी उद्यमी तक के लिए बहुती लाबदायक हो सकते हैं तो आप इस चैनल को अभी यहाँ पर से या फिर यहाँ पर से जरूर सब्सक्राइब कर लें रेगुलर अब्डेट्स के लिए आप हमारा फेस्बूक पेज भी लाइक कर लें दोस्तो इस वीडियो में आज आप गुजरात राज्जी के एक प्रसिट गव नसल कांक्रेज के बारे में विस्तार पूर्वक जानेंगे कांक्रेज नसल की गाई को गुजरात राज्जी में बनास कंथा जिले के कांक्रेज सहर में उत्पंद माना जाता है कांक्रेज गाई राजिस्थान के दक्षिनी पश्चिमी भागों में भी पाई जाती है इस नसल को दूद उत्पादन और कृषी उत्देशियों के लिए उत्तम माना जाता है इस नसल के बैल भी अच्छे भारवाहग होते हैं अता इसी कारण इस नसल के गौवन्स को दूई परियोजनी ये नसल कहा गया है यह भारत की प्राचीन नसल मानी जाती है कांक्रेज पशू की बहुत अच्छे सारी रिट बनावट होती है यह अपने अर्धचंड्र आकार के सींगों के लिए जानी जाती है जो इसे अच्छेदी खुबसूरती प्रदान करते हैं दूसरी गायों के मुकाबले इनके सींग काफी मजबूत और तीखे होते है कांक्रेज गाय भारती नसलों में सबसे भारी नसलों में से एक है यह पशू अच्छी गर्मी शही शोनता और कीट प्रतिरोधी मानी जाते है कांक्रेज गाय हलके भूरे से लेकर चांदी के रंग में पाये जाते हैं इनके शरीर के बाल छोटे और मुलायम होते हैं कांक्रेज गाय अच्छी दुग दूद पादत नसलों मानी जाती है इस नसल की गाय प्रति दिन 8-10 लीटर तक दूद देती है इन गायों का वार्षिक दूद उत्पादन साड़े 1700 लीटर से 2000 लीटर तक होता है आकरशक बड़ा सरीर, अपने भारवाहक कोशल और अच्छे दूद उत्पादन के कारण कांक्रेज गाय भारतिय नसलों में सूप्रसित है तो दोस्तों, इस वीडियो में आज आपने कांक्रेज गाय के बारे में विस्तार पूरवग जाना अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और आपको ये वीडियो कैसा लगा, आप उसे हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं क्रिश्वी तथा पस्वपालन से संबंदिर जानकारी के लिए आप इस चैनल को अभी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए तो इस वीडियो में इतना ही, थैंक्यो फर वाचिए